हेलो एवरिबन, आज मैं आपको बताने वाला हूँ क्या है आईश्मान भारत डीजिटल मेशन, आप सब जानते हैं अभी रेसेंटली हमारे प्रधान मंतर श्री नरेन मोधी जी ने भारत में आईश्मान भारत डीजिटल मेशन की शुटवात की है, तो ये है क्या भारत की स्वास्त विदाओं में क्रांतिकारी बदलाव लाने के लिए हमारे प्रधान मंत्री मोदी जी ने आयुश्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुबात किये इसके मदद से मरीज और डाक्टर अपने रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं यह important point है Health ID हर एक नागरी को Health ID दिया जाएगा इस मिशन के तरफ पुरदेश में आईश्मान भारत डिजिटल मिशन के तरफ हर नागरी को Health ID तयार की जाएगी प्रादान मंत्री मोदी के मिशन मोदी जी ने लाँच करते हुए कहा कि आईश्मान भारत डिजिटल मिशन अब पुरदेश के अस्पतालों के डिजिटल हेल्थ सलुशन को एक दूसरे से कनेक करेगा इस मिशन का में एम क्या है कि स्वास सेवा को डिजिटल बनाना जैसे आप सब जानते हैं कि एक इंडिया में डिजिटल करांती आचुकी है हर चीज डिजिटल आईज हो रहा है तो हमें हमारे जो रिकॉर्ड्स वो भी डिजिटल होनी चाहिए इसलिए ये ऐसी योजनाय का काफी लाब दायक हो सकती हैं तो सरकार का कहना है कि इस मिशन का सबसे बड़ा लाब देश के गरीबों और मध्यम वरकों होगा मरीज को देश में कहीं पर भी ऐसे डॉक्टर ढूनने में आसानी होगी जो उसकी भासा भी जानते हैं और समझते हैं और उसकी बिमारी को बहतर इससे क्या होगा कि मरीज और डॉक्टर का संपर्ग अच्छा होगा प्रदानमंत्री मोधी जी ने मिशन को लॉंच करने के दोरान कहा कि इससे मरीजों को देश के किसी भी कुने मौझूद स्पेशलिस्ट डॉक्टर से संपर्ग करने की सहुलियत बढ़ेगी सिर्फ डॉक से छुटकारा यूनिक हेल्थ आईडिक कार्ड के बनने पर मरीजों को डॉक्टर के पास फाइल नहीं ले जानी पड़ेगी उसके सारे रिकॉर्ड डिजिटल रूप ले उपलब्द रहेंगे यह कुछ आप समझ सकते हैं आपके मेमरी कार्ड जैसे जैसे हम महां पे सब रखते हैं तो ऐसे हमारी जितनी भी बिमारियां होंगी बच्पन से लेकिए जब तक हम जिन्दा रहेंगे तब तक हमारी पूरी बिमारियों का वहां पे रिकॉर्ड रहेगा हमें जिसे फाइल बनाने की जरौत नहीं है कि हमने हमें यह हुआ था इस साल तो आपे जब भी हम कोई भी हॉस्पिटल में जाएंगे और हमें जो दिक्कत हगों महां पे रिकॉर्ड कर दिया जाएगा और उस आईडी में स्टोर कर दिया जाएगा पाइलेट प्रोजेक्ट फिलहार यह मिशन अपने शुरुगाती चरण में 6 केंद्र सासित प्रदेशों में आज में ग सरकार का कहना है कि अभी तक 2 करोड से अधिक देशवासियों ने इस योजना के तहत मुख इलाज की सविरा का लाग उटाया और खास बात यह है कि इसमें आधी लावरती महिला हैं तो आज देख सकते हैं यह योजना काफी लाबदायक होने वाली हैं आने वाले समय में तो आपका भी अगर हेल्थ आईडी नहीं बना है तो जल्वी से आप अपना हेल्थ आईडी बनवा लें काफी लाबदायक होगा इससे आपकी बीमारियों को ट्रैक कर पाना यानि आप कहीं भी जब जाएंगे तो डॉक्टर आसानी से आपको इससे पहले क्या हुआ था क्या प्याइड थी कौन सी दवाईगे आपने ले थी इससे आसानी से डॉक्टर को आपकी बीमारियों का पता चलेगा इससे वो बैं जो पहतर चिकत्सा इलाज आपको दे सकेंगे और उनकी जानकरी जो आपके जानकरी है उनकी जानकरी से काफी अच्छी तरह से मैच करेंगे अरा को अचिता वाइंडे से के मिल, थैंक यू